नमस्कार दोस्तों, Get Success 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, रेलवे की तरफ से आपकी एक और वैकेंसी निकल के आ चुकी है जो कि आपकी मिनिस्ट्रियल की है। इसमें काफ़ी सारी पोस्ट है, जैसे कि आपकी स्टेनोग्राफर है, जूनियर ट्रांसलेटर है, चीफ लॉ असिस्टेंट है और काफ़ी टीचर्स की यहाँ पे वैकेंसी निकल के आई है। टोटल जो यहाँ पे पोस्ट है वो है सोलह सौ पैंसठ। अब पूरा डिटेल में देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मांगी गई है। ट्वेल्थ के लिए कौन कौन सी वैकेंसी है, ग्रेजुएशन के लिए कौन कौन सी है, डिप्लोमा के लिए कौन कौन सी है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, Syllabus और Exam Pattern क्या होगा, एग्जाम कब तक होगा, फीस क्या है, एज क्या है, सैलरी क्या है, सारी चीज़ों पे डिस्कस कर लेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना। एक एक पॉइंट पे यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स के कब से कब तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट है वो आठ मार्च से है और जो लास्ट डेट है आपकी फॉर्म भरने की वो है सात अप्रैल। और बात कर लेते हैं अगर फीस पेमेंट की, तो ऑनलाइन अगर आप फीस पेमेंट करते हो तो लास्ट डेट क्या है, तेरह अप्रैल। और ऑफलाइन करते हो, चाहे वो एस बी आई चालान के थ्रू हो, चाहे वो पोस्ट ऑफिस चालान के थ्रू हो, तो आपको करनी है ग्यारह अप्रैल तक। और फाइनल जो सबमिशन है एप्लीकेशन का, यानी कि जो आपकी ऑनलाइन फॉर्म है उसका फाइनल जो सबमिशन है वो आप कर सकते हो सोलह अप्रैल तक। Exam Date की यहाँ पे बात करें, इसमें कॉमन एक ही सी बी टी होने वाला है, तो उसकी जो डेट है वो जून जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक हो सकता है। अब देख लेते हैं इसके पोस्ट वाइज Qualification और एज। एक एक पोस्ट के साथ साथ मैं Qualification बताता जाऊँगा और साथ साथ आपको वहाँ पे एज भी उसके साथ साथ मैं बताता जाऊँगा। तो सबसे पहले जो हमारी पोस्ट है वो है जूनियर स्टेनोग्राफर की। हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर आपकी यहाँ पे पोस्ट निकल के आई है। आपको कोई एक अप्लाई करना है, या तो हिंदी का या फिर इंग्लिश का। एज की अगर यहाँ पे बात करें तो अठारह से लेकर तीस है दोनों की ही, जूनियर स्टेनोग्राफर हिंदी और इंग्लिश की। यह है जनरल की, इसमें एस सी एस टी और ओ बी सी को जो छूट मिलती है वो ऊपर है। यहाँ पे अगर एजुकेशनल Qualification की बात करें तो दोनों के अंदर ही आपको ट्वेल्थ पास मांगा गया है या फिर इसके इक्विवेलेंट कुछ भी हो। आपको यहाँ पे शॉर्ट एंड स्पीड दिखानी है एटी वर्ड्स पर मिनट की। दस मिनट का आपको वहाँ पे टाइम मिलेगा। वो जो पूरा प्रोसेस है वो मैं आगे आपको बता दूंगा। और ट्रांसक्रिप्शन जो टाइम है इसके अंदर पैंसठ मिनट का है हिंदी वाले के अंदर, और इंग्लिश वाले के अंदर है पचास मिनट का। तीसरी आपकी वैकेंसी है जूनियर ट्रांसलेटर, ये आपकी हिंदी के अंदर है। इसके अंदर आपकी जो एज मांगी गई है वो है अठारह से लेकर तैंतीस। और एजुकेशनल Qualification की अगर बात करें इसके अंदर तो आपको चाहिए मास्टर डिग्री। हिंदी और इंग्लिश आपका जो सब्जेक्ट है वो होने चाहिए आपके मास्टर डिग्री में, ऑप्शनल होने चाहिए चाहे कंपलसरी होने चाहिए, कैसे भी होने चाहिए, तो आपके ये वाले सब्जेक्ट होने चाहिए। इसके अलावा इसके साथ आपको चाहिए दो साल का इसके अंदर सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा, किसके अंदर, ट्रांसलेशन के अंदर, क्योंकि ट्रांसलेटर की आपकी वैकेंसी है तो ट्रांसलेशन के अंदर आपको दो साल का सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा दिखाना होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं चौथी vacancy staff and welfare inspector. यहाँ पे एज की बात करें तो अठारह से तैंतीस है। यहाँ पे जो आपको मेडिकल स्टैंडर्ड दे रखा है C one, C one, B one, इसकी मैं आगे बताऊंगा कि ये मेडिकल स्टैंडर्ड क्या क्या है। यहाँ पे एज हो गई अठारह से तैंतीस। यहाँ पे आपको क्या चाहिए, ग्रेजुएशन चाहिए, ठीक है, किसी भी स्ट्रीम से अगर आप ग्रेजुएट हो तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। उसके साथ आपको क्या चाहिए, डिप्लोमा चाहिए लेबर वेलफेयर या फिर सोशल वेलफेयर में, या फिर ये चीज़ें नहीं है तो एलएलबी हो सकती है आपके पास, एलएलबी विद लेबर लॉज, ये भी नहीं है तो डिप्लोमा इन लेबर लॉज होना चाहिए, ये भी नहीं है तो post graduation diploma in personnel management या फिर MBA with paper in personnel management और MBA HR awarded by the institution recognised by the government of India. यानी कि स्टाफ एंड वेलफेयर इंस्पेक्टर की आपकी एजुकेशनल जो Qualification है हाई मांगी गई है, ग्रेजुएशन के साथ आपको इनमें से कोई एक चीज़ चाहिए। पांचवी आपकी पोस्ट है चीफ लॉ असिस्टेंट की, एज यहाँ पे मांगी गई है अठारह से चालीस। एजुकेशन Qualification की बात करें तो सीधा सीधा आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आपको चाहिए लॉ की डिग्री और तीन साल का आपको वर्क एक्सपीरियंस, किसी के अंडर वर्क एक्सपीरियंस चाहिए आपको। छठी आपकी वैकेंसी है lab assistant grade third chemist and metallurgist, यहाँ पे एज मांगी गई है अठारह से तीस और एजुकेशनल Qualification की बात करें तो ट्वेल्थ आपको चाहिए साइंस के अंदर, फिजिक्स और केमिस्ट्री आपका सब्जेक्ट होना चाहिए और इसके साथ आपको चाहिए डिप्लोमा या फिर certificate in lab technology. Next हम बात करते हैं किसकी, फिंगरप्रिंट एग्जामिनर की। एज यहाँ पे देखते हैं बीस से पैंतीस, यहाँ पे भी आपको ट्वेल्थ चाहिए या फिर इसके इक्विवेलेंट कुछ भी, और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट का एक सर्टिफिकेट दिखाना होगा। आठवीं वैकेंसी आपकी हेड कुक की और नौवीं है कुक की। इन दोनों की जो एजुकेशनल Qualification है वो सेम ही है, दोनों की एज भी यहाँ पे सेम है अठारह से तीस। एजुकेशनल Qualification आपको चाहिए यहाँ पे ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के साथ आपको यहाँ पे चाहिए क्राफ्ट्समैनशिप में कुकरी का सर्टिफिकेट, ठीक है, क्राफ्ट्समैनशिप में कुकरी का आपको सर्टिफिकेट चाहिए दोनों के अंदर। दसवीं आपकी पोस्ट है सीनियर पब्लिसिटी इंस्पेक्टर, यहाँ पे एज मांगी गई है अठारह से तैंतीस। यहाँ पे आपको एजुकेशनल Qualification चाहिए, डिग्री चाहिए और डिग्री के साथ में आपको चाहिए डिप्लोमा इन पब्लिक रिलेशन या फिर advertising, journalism, mass communication from a recognised institution और दो साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी दूसरों से पहले। तो ये बात हो गई इस वैकेंसी की। नेक्स्ट हम देखते हैं हमारी पब्लिसिटी इंस्पेक्टर की। जस्ट हमने जो पिछली वैकेंसी देखी है सेम वही इसमें चाहिए। एजुकेशनल Qualification डिग्री के साथ आपको डिप्लोमा चाहिए public relations, advertising, journalism, mass communication, इन सभी में। यहाँ पे भी एज आपकी अठारह से तैंतीस है। बारहवीं आपकी पोस्ट है फोटोग्राफर, एज यहाँ पे है अठारह से तैंतीस, इसमें आपको चाहिए टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ। अब ट्वेल्थ के साथ आपको चाहिए यहाँ पे फोटोग्राफी का कोई भी सर्टिफिकेट, इतने सारे दे रखे हैं इनमें आपके पास फोटोग्राफी का कोई भी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये सारे आपको यहाँ पे चाहिए। तेरहवीं आपकी पोस्ट है वो आपकी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की, किसमें, बायोलॉजी के अंदर इंग्लिश मीडियम में चाहिए और ये मेल की है और मेल फीमेल यहाँ पे सब में मेंशन कर रखा है, सिर्फ आपको वही पोस्ट अप्लाई करनी है। फीमेल वाले जो भी कैंडिडेट है वो फीमेल वाली पोस्ट ही अप्लाई करना और जो मेल कैंडिडेट है वो सिर्फ मेल वाली पोस्ट अप्लाई करना। यहाँ पे अगर एज की बात करें तो अठारह से पैंतालीस है, सभी में यही चलेगी आपके। अब कुछ आपकी जो पोस्ट आएगी आगे तक वो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की आएगी। इनमें कॉमन जो एजुकेशनल Qualification चाहिए सभी में वो बता देता हूँ। बीएड आपको चाहिए यहाँ पे कंपलसरी, और जो प्रोफिशिएंसी है टीचिंग में, यानी कि इंग्लिश, या जैसे कि यहाँ पे लिख रखा है इंग्लिश मीडियम, किसी के आगे अगर हिंदी मीडियम लिख रखा होगा तो उसमें प्रोफिशिएंसी चाहिए। ये दो Qualification सभी के अंदर कॉमन है। इसके बाद अब इसमें जैसे बायोलॉजी मांग लिया गया है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर बायोलॉजी, तो आपको या तो चाहिए दो साल का इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट एमएससी, किसके अंदर, बायोलॉजी के अंदर, या फिर मास्टर डिग्री चाहिए आपको, एटलीस्ट पचास परसेंट आप पास होने चाहिए। कुछ यहाँ पे सब्जेक्ट दे रखे हैं जैसे कि botany, zoology, life sciences, bio sciences, genetics, microbiology, biotechnology, और ये जितने भी सब्जेक्ट हैं इनमें आपके पचास परसेंट होने चाहिए। अगली आपकी है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर इंग्लिश, यानी कि इंग्लिश सब्जेक्ट की, ये भी मेल की है, यहाँ पे भी एज अठारह से पैंतालीस है। मास्टर डिग्री चाहिए आपको इंग्लिश में पचास परसेंट से, बीएड चाहिए और प्रोफिशिएंसी और proficiency in English medium. Next देखते हैं, अब ये देखिए जितनी भी पोस्ट है ये सभी पोस्ट ग्रेजुएट की है। यहाँ पे चाहिए आपको इंग्लिश फीमेल, जो अभी मेल की बताई है, एजुकेशन Qualification सेम इसमें भी वही चाहिए, अठारह से पैंतालीस है। और post graduate teacher geography English medium female, और इसमें आपको चाहिए यहाँ पे भी सब देखिए एज सभी में अठारह से पैंतालीस है, तो बार बार नहीं बताऊंगा, देख लेना। यहाँ पे एजुकेशनल Qualification आपको मास्टर डिग्री चाहिए ज्योग्राफी में पचास परसेंट से, बीएड आपको चाहिए, प्रोफिशिएंसी चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज में। फिजिक्स मेल की यहाँ पे बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की, तो आपको मास्टर डिग्री चाहिए फिजिक्स में, पचास परसेंट आपके होने चाहिए। देखिए फिजिक्स का ये मेल का है और ये फीमेल का है, तो दोनों की यहाँ पे साथ में ही दे रखी है, तो बीएड आपको यहाँ पे चाहिए। इसके साथ साथ आपको प्रोफिशिएंसी दिखानी होगी टीचिंग की हिंदी एंड इंग्लिश दोनों मीडियम के अंदर, क्योंकि यहाँ पे कोई भी मीडियम दे नहीं रखा है, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों के चाहिए। अगला है आपका पॉलिटिकल साइंस का, फीमेल के लिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की, यहाँ पे आपको मास्टर डिग्री चाहिए किसके अंदर, पॉलिटिकल साइंस के अंदर पचास परसेंट से। उसके साथ आपको चाहिए बीएड और प्रोफिशिएंसी चाहिए आपको हिंदी और इंग्लिश में पढ़ाने में। अगला एक और बचती है आपकी post graduate teacher computer science, तो इसकी भी एज आपकी अठारह से पैंतालीस है, इसके अंदर आपको चाहिए पचास परसेंट, ठीक है। मास्टर डिग्री में पचास परसेंट चाहिए, या तो बी बी टेक होना चाहिए आपका, उसके साथ एक साल का आपको टीचिंग एक्सपीरियंस चाहिए, वो नहीं है तो एम एस सी चाहिए आपको कंप्यूटर साइंस में, प्लस एक साल का एक्सपीरियंस, अगर वो भी नहीं है तो मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग एम टेक चाहिए आपको कंप्यूटर साइंस में। ये सभी चीज़ें हैं, एम टेक के अंदर आपको एक्सपीरियंस दिखाना नहीं होगा। अगली आपकी पोस्ट है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, जो कि कंप्यूटर साइंस में है, तो इसके अंदर आपकी एज है अठारह से पैंतालीस, तो टीचर की यहाँ पे काफ़ी सारी वैकेंसी है, यहाँ पे भी आपको पचास परसेंट चाहिए इनमें से किसी भी एक चीज़ के अंदर। तो यहाँ पे अगर आपके पास बी बी टेक है, बी सी ए है, ग्रेजुएशन है कंप्यूटर साइंस के अंदर, तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगली आपकी ट्रेंड टीचर होम साइंस के अंदर फीमेल के लिए आपकी ये पोस्ट है, अठारह से पैंतालीस आपकी एज है, इसके अंदर आपको ग्रेजुएशन चाहिए होम साइंस के अंदर, ठीक है। या फिर अगर आपके पास ये नहीं है तो इसके साथ आपके पास हो सकता है बीएससी होम साइंस, तो ये सभी होने चाहिए। तेईसवीं आपकी पोस्ट है trained graduate teacher Hindi female. अब हिंदी में आपको सिंपली दे रखा है यहाँ पे क्या क्या आपको चाहिए। पहली जो Qualification है वो इनमें से आपको एक चाहिए।
कहीं आपको दे रखा है कि टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ के साथ आपको चार साल का कोई भी कोर्स दिखाना होगा, या फिर ग्रेजुएशन विद हिंदी और दो साल का अगर आपके पास यहाँ पे एलिमेंट्री एजुकेशन का सर्टिफिकेट है तो भी आप ये फॉर्म भर सकते हो, या फिर graduation in Hindi with at least fifty percent marks in one year bachelor of education यानी कि बीएड। तो बीएड या अगर आपके पास है हिंदी के साथ तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। और टेट आप पास होने चाहिए, टीचर एलिजिबिलिटी जो टेस्ट होता है वो आपका यहाँ पे पास होना चाहिए। और टीचिंग में आप एकदम अच्छे होने चाहिए, यानी कि पढ़ाते टाइम एकदम आप अच्छे होने चाहिए हिंदी मीडियम में। अगली आपकी है trained graduate teacher social science के अंदर, ये भी आपकी फीमेल की पोस्ट है। जो हमने पिछला देखा था सोशल हिंदी की जगह आप सोशल साइंस कर देना, बाकी एजुकेशन Qualification आपको वही चाहिए, टेट आपको यहाँ पे चाहिए, सेम वही चीज़ है। अगला आपका physical training instructor, English medium male और इंग्लिश मीडियम फीमेल, एज दोनों की अठारह से पैंतालीस है। टीचिंग की जो भी आपकी पोस्ट है वहाँ पे एज अठारह से पैंतालीस है। आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन चाहिए with diploma in physical training, यानी कि ग्रेजुएशन के साथ आपको चाहिए डिप्लोमा फिजिकल ट्रेनिंग का। अगर आपके पास वो नहीं है तो एक होता है बीपेड, तो बेसिकली वो इनके लिए होता है, फिजिकल जो ट्रेनर होते हैं उन्हीं के लिए होता है। तो टेन प्लस टू के साथ अगर आपके पास वो भी है तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। नेक्स्ट आपकी पोस्ट है असिस्टेंट मिस्ट्रेस का, जूनियर स्कूल का, जो हमने पीछे एजुकेशन Qualification देखी थी सेम उसमें भी आ, इसमें भी आपको वही चाहिए, टेट आपका यहाँ पे पास होना चाहिए, जो भी टीचिंग की हमने पहले देखी थी सेम वही एजुकेशन इसमें चाहिए। और म्यूज़िक मिस्ट्रेस एज यहाँ पे अठारह से पैंतालीस है, इसमें बीए की डिग्री होनी चाहिए म्यूज़िक में, अगर वो नहीं है तो टेन प्लस टू होना चाहिए, और उसके साथ आपको इनमें से कोई भी एक म्यूज़िक का सर्टिफिकेट चाहिए जो कि यहाँ पे दे रखा है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं डांस मिस्ट्रेस, और लास्ट वाले की पोस्ट की जो एज है वो भी अठारह से पैंतालीस है। और यहाँ पे जो एजुकेशन Qualification मांगी गई है वो है डिग्री इन डांस, चार साल का कोर्स होना चाहिए, अगर वो नहीं है तो डिप्लोमा इन डांस जो कि पाँच साल का आपका कोर्स होता है। लास्ट है आपकी लेबोरेटरी असिस्टेंट स्कूल के अंदर, यहाँ पे एजुकेशन Qualification आपको चाहिए टेन प्लस टू, ठीक है, विद साइंस, साइंस में होनी चाहिए, और आपको चाहिए एक साल का experience in pathological and biochemical laboratory. तो ये एजुकेशन Qualification हो गई सभी पोस्ट की, और साथ साथ एज की बात हो गई। फीस सेम वही चल रही है जो पहले भी एनटीपीसी वगैरह की पोस्ट की थी, वही जनरल और ओबीसी की पाँच सौ रुपये, जिसमें आपकी चार सौ रुपये रिफंड हो जाएगी। और बाकी जितने भी अदर कैटेगरीज है, physical handicapped, female, S C S T, economically backward classes, उनके ढाई सौ रुपये है, और सीबीटी देने के बाद आपके ढाई सौ रुपये यहाँ पे रिफंड हो जाएंगे। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करते हैं, बी वन, सी वन और सी टू, तीन टाइप के यहाँ पे आपको मेडिकल स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे। और फिजिकली आप फिट होने चाहिए सभी एस्पेक्ट में। और आई साइड की अगर बात करें तो डिस्टेंस विजन चाहिए आपको six by nine, six by twelve का, विद और विदाउट ग्लासेस। अगर आपके चश्मे है तो भी आपके अलाउड है। तो पावर ऑफ लेंस यहाँ पे फोर डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
और सी वन में भी आपके six by twelve, six by eighteen with और विदाउट ग्लासेस। सी टू में भी आपके यही मांगा गया है, six by twelve nil with और विदाउट ग्लासेस। तो ये सारा हो गया मेडिकल स्टैंडर्ड। रिक्रूटमेंट प्रोसेस यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें होगी, ठीक है। वैसे आपका एक ही एग्जाम होगा यहाँ पे, यानी कि आपका C B T one, C B T two दो नहीं होगा, C B T one single stage C B T होगा। उसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए स्टेनोग्राफर मांगा गया है उसके अंदर आपको स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट देना होगा। और जो टीचिंग वाली जो पोस्ट है उनके अंदर आपको परफॉर्मेंस टेस्ट और टीचिंग स्किल टेस्ट देना होगा। और एक आपकी ट्रांसलेटर की वैकेंसी थी उसके अंदर आपको ट्रांसलेशन टेस्ट देना होगा। तो ये सारे प्रोसेस है। इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होगा। तो ये तो ये हो गया पूरा प्रोसेस। नेक्स्ट देख लेते हैं जो इसका पेपर पैटर्न होगा वो नब्बे मिनट का आपको टाइम मिलेगा, सौ वहाँ पे क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का मिलेगा, वन बाई थ्री आपकी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी। अब देख लेते हैं इसका पूरा का पूरा पैटर्न, Exam Pattern देखते हैं। ये पूरा पैटर्न है, देखिए किस किस पोस्ट का है। स्टेनोग्राफर, जूनियर स्टेनोग्राफर को छोड़ के जितनी भी यहाँ पे वैकेंसी मैंने आपको बताई है उनका ये Exam Pattern है। तो स्टेनोग्राफर का अलग Exam Pattern होने वाला है, वो ध्यान से देखना। और स्टेनोग्राफर को छोड़ के जितनी भी अदर जितनी भी वैकेंसी है उनका ये Exam Pattern है। टोटल आपके यहाँ पे पांच सब्जेक्ट हैं। एक तो है प्रोफेशनल एबिलिटी, यानी कि जो भी आप पोस्ट भरोगे उसका प्रोफेशनल टेस्ट अलग से होगा, यानी कि उसके जो पचास नंबर है, पचास जो क्वेश्चन है वो अलग से पूछे जाएंगे हर पोस्ट के लिए। General awareness, general intelligence and reasoning, mathematics और जनरल साइंस, इन सभी के इन दो के तो है आपके मैथमेटिक्स और जनरल साइंस के तो दस दस क्वेश्चन दस दस मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह मार्क्स के, प्रोफेशनल एबिलिटी के आपके पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के। तो इस हिसाब से आपके सौ क्वेश्चन हो जाते हैं सौ मार्क्स के, और नेगेटिव मार्किंग आपके यहाँ पे वन बाई थ्री है। और ये जो प्रोफेशनल एबिलिटी का Syllabus है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। आपके जो विज्ञप्ति आई उसके अंदर अलग से सबका दे रखा है, जितनी भी आपके यहाँ पे पोस्ट हैं प्रोफेशनल एबिलिटी का Syllabus सबके लिए अलग अलग है, वो मैं आपको बाद में बता दूंगा। अभी हम देख लेते हैं बाकी जितने भी अदर सब्जेक्ट्स हैं उनका Syllabus. जैसे कि आपके मैथमेटिक्स का ये सभी है। देखिए एनटीपीसी हुआ, पैरामेडिकल स्टाफ हुआ, उनकी जो वैकेंसी आई थी उनमें भी सेम आपका यही Syllabus था। तो ये Syllabus मैंने आपको पहले ही बता दिया है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। दूसरा आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, ये इसमें सारे टॉपिक्स है। अगला आपका जनरल अवेयरनेस, जिसमें आपकी करंट अफेयर जीके पूरी आती है, ठीक है। इसके बाद आपका जनरल साइंस, जिसमें आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, लाइफ साइंसेज है up to tenth standard. Minimum passing marks यहाँ पे अनरिजर्व के फोर्टी परसेंट, ओ बी सी के तीस परसेंट, एस सी के तीस परसेंट, एस टी के पच्चीस परसेंट। ये तो हो गया आपको पूरा Exam Pattern, जितनी भी अदर पोस्ट थी उनका। अब देख लेते हैं जूनियर स्टेनोग्राफर का हिंदी और इंग्लिश दोनों का यहाँ पे Exam Pattern. इसमें आपके दो ही सब्जेक्ट आएंगे, एक तो आपका जनरल अवेयरनेस, दूसरा हिंदी और इंग्लिश। या तो आपको हिंदी या फिर इंग्लिश चूज़ करना है। दोनों के आपके पचास पचास क्वेश्चन आएंगे, जनरल अवेयरनेस के पचास और हिंदी या फिर इंग्लिश में से किसी एक सब्जेक्ट के पचास, टोटल सौ क्वेश्चन। और मार्क्स यहाँ पे बन जाएंगे दो सौ, क्योंकि यहाँ पे एक क्वेश्चन दो मार्क्स का पड़ेगा।
नब्बे मिनट का आपको यहाँ पे टाइम मिलेगा। सेम वही है, टाइम वगैरह तो वही है, क्वेश्चन भी सौ ही है यहाँ पे, मार्क्स दो सौ हो जाते हैं। ये तो हो गया आपका। देखिए जनरल अवेयरनेस के अंदर सेम वही Syllabus है जो अभी हमने पीछे देखा है। हिंदी और इंग्लिश ये दो आपकी चीज़ अलग आ जाती है। इसका जो Syllabus है वो भी आपको वीडियो में लास्ट में मिल जाएगा और दोनों आपको अलग से अलग से आपके पार्ट है और अलग से आपका Syllabus है, तो अलग से देख लेना सभी को। अगला सीबीटी देने के बाद आपका होगा इसमें स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट। इसके अंदर हिंदी का अलग होगा और हिंदी इंग्लिश का अलग होगा, तो आपको जो भी चूज़ करना हो एक चूज़ करना और एक में ही देना पड़ेगा। स्पीड दोनों में 80 वर्ड्स पर मिनट है, टाइम दोनों में 10 मिनट का है। ट्रांसक्रिप्शन टाइम इंग्लिश में 50 मिनट और हिंदी में पैंसठ मिनट का है। तो स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट का ये पूरा का पूरा पैटर्न है। अब जैसा कि मैंने आपको कहा था कि किसी का Syllabus आपके लास्ट में दे रखा है विज्ञप्ति में, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। जूनियर स्टेनोग्राफर हिंदी का आपका ये Syllabus है और इसके बाद आपका नीचे आ जाएगा जूनियर स्टेनोग्राफर इंग्लिश का, ये आपको विज्ञप्ति मिल जाएगा। नीचे की तरफ जब स्क्रॉल करोगे काफ़ी सारा है, ये मैं आपको पेज नंबर लगभग बता देता हूँ, पचास के बाद ही आएगा। ये हो गया। इसके बाद आपके जूनियर ट्रांसलेटर हिंदी का Syllabus ये रहा। अब देखिए जो भी मैंने आपको एक चीज़ बताई थी ना, जो आपके प्रोफेशनल एबिलिटी का जो Syllabus था, अब वो है पोस्ट वाइज आपके प्रोफेशनल एबिलिटी का Syllabus ये है, जैसे कि स्टाफ एंड वेलफेयर इंस्पेक्टर का ये है। इसके बाद आपका आ जाएगा चीफ लॉ असिस्टेंट का, और ऐसे करके जितने भी आपके पोस्ट है उनके यहाँ पे Syllabus आपको मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट एग्जामिनर जो आपके पचास क्वेश्चन आने वाले हैं प्रोफेशनल एबिलिटी के, वो इसी Syllabus में से आएंगे। ये कुक और हेड कुक का है, पब्लिक इंस्पेक्टर या फिर सीनियर पब्लिक इंस्पेक्टर, उसका ये Syllabus है प्रोफेशनल एबिलिटी का, फोटोग्राफर का, और ये आपके टीचर्स का। जितने भी पोस्ट ग्रेजुएशन जो टीचर है आपके ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की जो आपकी पोस्ट आई थी उसका ये कंबाइंड आपका Syllabus दे रखा है। ये आपके फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर का, असिस्टेंट मास्टर या फिर मिस्ट्रेस का जो कि जूनियर स्कूल की थी, म्यूज़िक टीचर या फिर मिस्ट्रेस, तो वो पूरा बता दिया मैंने आपको Syllabus. और अगर आपको देखना है कि जोन वाइज आपकी वैकेंसी कितनी है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जोन वाइज आपकी वैकेंसी आरआरबी अहमदाबाद में दे रखा है। टोटल यहाँ पे आपकी तीस वैकेंसी निकल के आई है, तीस पोस्ट। उसके बाद आरआरबी अजमेर में टोटल उनपचास है, फोर्टी नाइन है। आरआरबी इलाहाबाद में सबसे ज़्यादा मिलेगी आपको देखने को, यहाँ पे टोटल आपकी एक सौ छब्बीस। आरआरबी बेंगलोर में आपकी एक सौ तीन, आरआरबी भोपाल में चौबीस, आरआरबी भुवनेश्वर के अंदर तिरपन, आरआरबी बिलासपुर के अंदर आपके देखने को मिलेगी अट्ठाईस, आरआरबी चंडीगढ़ में है आपकी अट्ठासी, आरआरबी चेन्नई में एक सौ चौपन, आरआरबी चेन्नई में सबसे ज़्यादा देखने को मिली एक सौ चौपन, आरआरबी गोरखपुर यहाँ पे सेवेंटी सिक्स, आरआरबी गुवाहाटी में 58, आरआरबी जम्मू श्रीनगर में 59, आरआरबी कोलकाता में आपको देखने को मिलेगी 319, यानी कि सबसे ज़्यादा यहीं पे है। तो कुछ जोन है जहाँ पे वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है और कुछ जोन है वहाँ पे वैकेंसी काफ़ी कम है। आरआरबी मालदा में आपको देखने को मिलेगी 24, आरआरबी मुंबई में है आपकी टोटल 267, मुंबई में भी काफ़ी ज़्यादा है। आरआरबी पटना में आपकी 72, आरआरबी रांची में आपकी 21, आरआरबी सिकंदराबाद में 95, आरआरबी तिरुवनंतपुरम में आपकी 19 और इस हिसाब से टोटल बन जाती है आपकी 1665। तो ये पूरा वीडियो था आज के बारे में। मिनिस्ट्रियल की जो आपकी पोस्ट निकल के आई है सभी मैंने आपको पूरी डिटेल में बता दी है। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हो और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।